हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ एक ऐसा इंडेक्स शेयर करने वाला हूं जिसके अंदर अप टू 60% के गेन आपको शॉर्ट टर्म में देखने को मिल सकते हैं। उसी के साथ साथ ना सोशल मीडिया पे और ना ही मीडिया के अंदर इसके बारे में बात हो रही है, क्योंकि हर एक इंसान इस समय पे जो ओवर वैल्यूड चीज है उसको देखने में लगा हुआ है। किसी भी रिटेल इन्वेस्टर को एक्चुअली एक्स्ट्राऑर्डिनरी पैसे कमाने हैं तो उसे तब एंट्री लेनी चाहिए जब एक अच्छी चीज सस्ते प्राइस पे मिल रही हो। जो हम इंडेक्स डिस्कस करने वाले हैं वो सेम सिनेरियो के अंदर फिट भी होता है। वहीं पर अगर आप रिस्क प्लस रिवॉर्ड की बात करोगे तो यहाँ पे ऑलमोस्ट ना के बराबर आपको रिस्क देखने को मिल रहा है और रिवॉर्ड अप टू 60% का देखने को मिल रहा है। तो ये जो म्यूचुअल फंड हम डिस्कस करने वाले हैं काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, एक सेक्टोरल फंड होने वाला है। तो अगर आप इस पूरी वीडियो को देखते हो, समझते हो, तब जाकर के आप एक अच्छा पैसा बना सकते हो। लेकिन यहाँ पे आप फंड का नाम जान लो, उससे कोई मेजर फर्क पड़ने वाला नहीं है। लेकिन आपको उसके पीछे का कॉन्सेप्ट समझना जरूरी है, क्योंकि अगर मार्केट गिरती है या उठती है तो ज्यादातर रिटेल इन्वेस्टर बेच के निकल जाते हैं, लेकिन जो टिके रहते हैं वही पैसा बनाते हैं। और टिके रहने के लिए आपको वो लॉजिक समझ में आना चाहिए कि ये जो फंड है ये आपको एक्स्ट्राऑर्डिनरी रिटर्न क्यों बना करके दे सकता है। तो डायरेक्टली चलते हैं वीडियो की साइड। अगर आप नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो और अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज लाइक कर दो, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है मेरे लिए। I know आपने नहीं करा तो प्लीज जल्दी से दबा दो उस लाइक बटन को। अब चलते हैं वीडियो की साइड। स्क्रीन पे इस समय मैंने खोला हुआ है निफ्टी 50 इंडेक्स। अगर आप 2020 से लेकर के आज के टाइम के इसके रिटर्न देखोगे तो ये करीब करीब 87% के आसपास के रिटर्न निफ्टी 50 ने दे दिए हैं, जो कि है हमारा इंडेक्स। वहीं पे अगर आप लास्ट एक साल के रिटर्न को देखोगे खाली, तो लास्ट एक साल के अंदर जो इसने रिटर्न दिए हैं वो मोटे-मोटे तौर पे आपको 34% के आसपास का रिटर्न दे दिए हैं, जो कि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिटर्न है। वहीं पे अगर आप मिड कैप और स्मॉल कैप को भी देखोगे तो उन्होंने भी अप टू 80% के रिटर्न दे दिए हैं आपको लास्ट एक साल के अंदर। लेकिन इसके बावजूद कुछ एक ऐसे सेक्टर्स हैं जहां पे आपको अंडर परफॉर्मेंस देखने को मिलने वाली है। और जब एफआईआई का पैसा मार्केट के अंदर आएगा तो वो उन सारे सेक्टर के अंदर ही जाने वाला है। तो इस समय पे सबसे पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि भाई एफआईआई पैसा डालेगा कब और मार्केट के अंदर चल क्या रहा है, तभी जाकर के आपको वो सेक्टर समझ आएगा। सबसे पहली चीज आपको ये समझ में आनी चाहिए कि भाई जो इलेक्शन है वो एक मेजर ट्रिगर पॉइंट है, जिस वजह से जो हमारी मार्केट है वो काफी ज्यादा आपको वॉलेटाइल देखने को मिल रही है। क्योंकि हम सबको पहले लग रहा था कि जो बीजेपी की गवर्नमेंट है वो काफी अच्छे तरीके से आ सकती है, लेकिन ये जो सारे के सारे घोटाले सामने आए हैं इससे कहीं ना कहीं इकोनॉमी लेवल पे थोड़ी सी चीज समझ आ गई है कि जो हमारे जीडीपी के नंबर है वो क्लियर नहीं आ रहे। उसी के साथ साथ जो गवर्नमेंट है वो फुल पावर के साथ आ पाएगी नहीं आ पाएगी, अब इसके ऊपर भी एक छोटा सा क्वेश्चन है। Because आप सोशल मीडिया पर देखोगे तो बीजेपी की काफी ज्यादा बेइज्जती होते हुए दिख रही है। तो ये चीज जब हमें दिख रही है तो क्या जो फॉरेन इंस्टीट्यूशंस है उनको ये चीज समझ नहीं आ रही होगी कि जो इंडियन मार्केट है वो इस समय पे बहुत ही ज्यादा हाइप हो रखी है, जो इनके जीडीपी के नंबर है वो बहुत ज्यादा हाइप हो रखे हैं। और इसी वजह से अगर आप देखोगे तो रिसेंटली क्या हुआ है, लास्ट कुछ टाइम से जो एफआईआई है मतलब फॉरेन इंस्टीट्यूशंस यूएस यूके से मेनली इन्वेस्ट करते हैं, वो लगातार आपको सेल करते हुए दिखे हैं इंडियन मार्केट को। क्यों?
जब भी मार्केट के अंदर अनसर्टेनिटी होती है, जहां पे मार्केट एकदम से क्लियर नहीं होती, जहां पे जो फॉरेन इंस्टीट्यूशंस है उन्हें ये लग रहा होता है कि भाई सेफ इन्वेस्टमेंट नहीं है, वो उस मार्केट को छोड़ करके निकलने की कोशिश करते हैं, लेकिन वापस वो तब आते हैं जब आपको सर्टेनिटी देखने को मिलती है। तो अगर आप इस समय पे इन्वेस्ट कर रहे हो स्मॉल कैप मिड कैप के अंदर, तो मेरे हिसाब से थोड़ा सा ठहर जाना चाहिए आपको, क्योंकि जैसे ही इलेक्शन हमारे पास होंगे उसके बाद जो F I I D I हैं वो इन्वेस्ट करना शुरू करेंगे और जो नेक्स्ट लेवल ऑफ रैली आने वाली है वो आएगी F I I D I की इन्वेस्टिंग से। Because जो करंट मार्केट सिचुएशन है उसके अंदर आपको ये चीज समझ आ गई होगी कि जितने भी हमारे रिटेल इन्वेस्टर हैं उन्होंने अभी तक मार्केट को संभाल के रखा हुआ है। अदरवाइज नॉर्मली जब भी एफ आई आई हमारी मार्केट को बेच करके भागते थे तो जो हमारी मार्केट थी वो काफी तेजी से गिर जाती थी। अब एक मेन क्वेश्चन ये आएगा कि भाई ये कहानी तो समझ आ गई, लेकिन जो इलेक्शन है वो सपोज करो निकल गया तो F I D I invest कहाँ पे करेंगे? तो जो F I I D I है वो ऐसे जगह पे इन्वेस्ट करेंगे जहां पे उनको डायरेक्ट बेनिफिट देखने को मिलेगा और हमेशा वो उस जगह इन्वेस्ट करते हैं जहां पे आपको अंडर वैल्यूएशन देखने को मिलती है। अगर आप खुद को या मुझको भी अपनी जगह रख लो तो मैं हमेशा जाकर के ऐसे स्टॉक थोड़ा ना खरीदूंगा या ऐसे ऐसे mutual fund थोड़ा ना खरीदूंगा जो ओवर वैल्यूड हो। तो इसी तरीके से जो F I I D I हैं वो भी काफी ज्यादा इंटेलिजेंट होते हैं। जब भी वो किसी भी मार्केट के अंदर जाते हैं तो वो उस सेक्टर को टारगेट करते हैं जो कि अंडर वैल्यूड हो, लेकिन उसी के साथ साथ फंडामेंटली स्ट्रांग हो, उसका ग्रोथ प्रोजेक्शन है वो भी काफी हद तक क्लियर हो। अगर आप इंडियन मार्केट को देखोगे या इंडियन इकोनॉमी को देखोगे तो हम जो इकोनॉमी है वो ग्रोइंग इकोनॉमी है। जब भी एफ आई आई इस मार्केट के अंदर आता है तो सबसे पहली चीज देखी गई है वो आकर के बैंकिंग या फाइनेंस सेक्टर के अंदर इन्वेस्ट करता हुआ दिखता है। अब वो जब बैंकिंग और फाइनेंस सेक्टर के अंदर इन्वेस्ट करता है तो वो ऐसे स्टॉक्स के अंदर इन्वेस्ट करता है जो कि लार्ज कैप हो, जिसमें काफी ज्यादा लिक्विडिटी हो। क्यों? क्योंकि अगर वो छोटे स्मॉल कैप बैंक्स के अंदर इन्वेस्ट करना शुरू करेगा तो उस केस के अंदर मार्केट बहुत ही ज्यादा ओवरबॉट चली जाएगी और वो जो स्टॉक्स है वो खरीदना शुरू करेंगे सौ रुपए से एक सौ बीस रुपए तक पहुंच जाएगी। तो सबसे पहले वो इन्वेस्ट करना शुरू करेंगे लार्ज कैप के बैंक के अंदर, लार्ज कैप के एनबीएफसी के अंदर। तो अगर आप डायरेक्ट स्टॉक के अंदर इन्वेस्ट करते हो तो सबसे पहली चीज आपको ऐसी जगह पोजीशन बिल्ड कर लेनी चाहिए जैसे बजाज फाइनेंस हो गया, चोलामंडलम हो गया, जियो फाइनेंस हो गया। ये कुछ ऐसे स्टॉक्स हैं जो कि एनबीएफसी सेक्टर में बहुत अच्छे हैं। उसी के साथ साथ अगर आप बैंकिंग की बात करोगे तो एचडीएफसी बैंक हो गया, कोटक महिंद्रा बैंक हो गया, आईसीआईसीआई बैंक हो गया, इंडसइंड बैंक हो गया। ये कुछ ऐसे बैंक्स हैं जो कि फंडामेंटली काफी ज्यादा साउंड करते हैं लेकिन इस समय पे अंडर परफॉर्म कर रहे हैं और यहाँ पे आपको अप टू 60 टू 70% का गेन काफी आसानी से देखने को मिल सकता है। अब कुछ लोगों का क्वेश्चन आएगा कि भाई ये वीडियो तो mutual fund और इंडेक्स के ऊपर थी, आप स्टॉक्स पे कहाँ मूव कर गए? स्टॉक पहला प्यारा था भाई, थोड़ा बहुत मैं मूव कर जाता हूँ। अब मैं चलता हूँ डायरेक्टली आपको ऐसा इंडेक्स दिखाता हूँ जहां पे आपको ये सारे का सारा कॉम्बिनेशन भी देखने को मिलेगा और अगर ये स्टॉक्स चलेंगे तो ये जो इंडेक्स है ये मल्टी बैगर रिटर्न दे सकता है और उसकी एनालिसिस करना थोड़ा सा जरूरी है हमारे लिए कि 60% के रिटर्न ये निकले कहां से, क्योंकि इसके पीछे भी तो कुछ लॉजिक होगा, राइट।
डायरेक्टली चलते हैं उस इंडेक्स पे। तो जो भी इंडेक्स खोला हुआ है मैंने वो है bank nifty का। अगर आप अभी तक के रिटर्न देखोगे तो मोटे मोटे तौर पे 47% के रिटर्न bank nifty ने बना करके दे दिए हैं। तो अगर आप कंपेयर करोगे इस इंडेक्स को निफ्टी 50 से, तो निफ्टी 50 ने जहां 80% के रिटर्न दिए हैं, bank nifty ने 47% के, तो ऑलमोस्ट आधे परसेंट के रिटर्न मिले हैं यहाँ पे bank nifty को। वहीं पे अगर आप कंसीडर करोगे वोलेटिलिटी और अल्फा को, तो जो निफ्टी 50 है वो हमारा बेंचमार्क होता है, वो पूरी मार्केट के टॉप 50 कंपनियां होती हैं, जहां पे आपको ग्रोथ की कंपनियां भी दिखेंगी, एफएमसीजी भी मिलेंगी, डिफेंसिव कंपनियां भी मिलेंगी। लेकिन वहीं पे अगर आप सोचते हो कि जो निफ्टी 50 है वो 80% के आसपास के रिटर्न दे सकता है, तो जो ज्यादा वॉलेटाइल इंडेक्स होता है उसको और भी ज्यादा रिटर्न देने चाहिए, क्योंकि मार्केट के अंदर ये डिस्पैरिटी कभी भी नहीं आ सकती कि जो डिफेंसिव कंपनियां हैं वो इतने रिटर्न दे दे और जो अग्रेसिव कंपनियां हैं वो ऐसे रिटर्न ना दे। ये मैं आपको कैसे प्रूव कर सकता हूं? अगर आप निफ्टी 50 के रिटर्न देखते हो लास्ट एक साल के, तो वो आते हैं करीब करीब 35% के रिटर्न। वहीं पे अगर आप मिड कैप के देखोगे तो 50 टू 55% के रिटर्न देखते हैं, और वहीं पे जो स्मॉल कैप है वो आपको अप टू 80% के रिटर्न बनाता हुआ दिखा है एक साल के अंदर। इससे ये तो आपको समझ आ गया जिसका अल्फा ज्यादा होगा वो हमेशा ज्यादा रिटर्न देगा, जो ज्यादा वॉलेटाइल ज्यादा होगा वो आपको ज्यादा रिटर्न बना करके देगा। वहीं पे जो bank nifty है वो ज्यादा वॉलेटाइल होता है। अगर आप कंपेयर करोगे निफ्टी 50 के अगेंस्ट, इवन 1.5 के आसपास की वॉलेटिलिटी आपको bank nifty के अंदर देखने को मिलती है। उसी के साथ साथ जो अल्फा होता है वो 1.7 के आसपास का होता है। तो इससे मोटा मोटा मतलब ये होता है कि अगर निफ्टी 50 10% का रिटर्न देगा तो जो bank nifty है वो ओवर द टाइम 17% के रिटर्न आपको बना करके देगा ही देगा। क्यों? क्योंकि उसका अल्फा इतना होता है। और ये ऐसा नहीं कि एक साल, दो साल, तीन साल का अल्फा है, ये ट्रेलिंग अल्फा आपको देखने को मिलता है bank nifty का। तो इस समय पे अगर आप देखते हो तो ऑलमोस्ट जो bank nifty है वो 50% के रिटर्न दे रहा है, वहीं पे जो निफ्टी 50 है वो 80% के आसपास के रिटर्न दे रहा है। तो यहाँ पे सीधा सीधा जो डिस्काउंट दिखता है आपको वो दिखता है 30% का। उसी के साथ साथ हमने जैसे बात करी कि जो अल्फा आता है bank nifty का वो 1.7 का है, तो यहां से भी एटलीस्ट ये जो bank nifty है ये आपको 60% के आसपास का गेन देखने को मिलेगा, क्योंकि 30% का गैप तो इसको ऑल टाइम हाई हिट करने में या फिर निफ्टी 50 के साथ के रिटर्न देने में ही मिल जाएंगे। उसी के साथ साथ 30% इसका जो अल्फा है वो वैसे ही ज्यादा होता है, तो इसलिए अप टू 60% तो इजीली आपको Short Term में यहाँ पे बनते हुए देख सकते हैं। तो एक जो बहुत ही अच्छी Opportunity मिल रही है इस समय पे भी पोजीशन बिल्डिंग की, वो है हमारी bank nifty के अंदर। अगर आप चाहो तो सिर्फ और सिर्फ एक सिंपल सा स्विंग लेकर के भी यहाँ पे एक अच्छे खासा रिटर्न बना सकते हो, जो हमें इसका डेटा बताता है।
उसी के साथ साथ अगर आप लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव की बात करते हो तो जो एफआईआई इंडियन मार्केट के अंदर आएगा उसको एक चीज समझ में आती है कि भाई जो बैंकिंग सेक्टर है वो इस समय पे नहीं चल रहा है because interest rate cut नहीं हुए हैं। जैसे ही इंटरेस्ट रेट कट होंगे, कब हो सकते हैं, मान लेते हैं इस साल नहीं अगले साल हो जाएंगे फर्स्ट हाफ में, तो अगर इस साल नहीं भी होते अगले साल भी होते हैं इंटरेस्ट रेट कट हमारे, तो इतने पोजीशन के साथ तो एफआईआई मार्केट में आए गए कि भाई एक साल के आसपास मेरे को अप टू 60% के गेन मिल रहे हैं। तो अगर आपको मैं ये बोलूं कि आपको ऐसी जगह इन्वेस्ट करना है जहां पे आपका जो डाउन साइड है वो 20% है और जो अप साइड है वो 20% है, या फिर आप ऐसी जगह इन्वेस्ट करना पसंद करोगे जहां पे आपका डाउन साइड 10% है और अप साइड 60% है, तो आपका आंसर मुझे शायद पता है, आप बोलोगे भाई जहां पे अप साइड मतलब गेन 60% के हो सकते हैं, लॉस 10% का हो सकता है, तो मैं वहां डालना पसंद करूंगा। तो जो चीज मैं आपको बता रहा हूं ये चीज एफआईआई को भी बहुत अच्छे से पता है और जैसे ही इंटरेस्ट रेट कट होंगे आपको ये भी पता है कि उनके ऑपरेटिंग PROFIT मार्जिन बढ़ जाएंगे। दूसरी चीज जो फाइनेंस कंपनियां होती हैं उनका खासा रेशियो बढ़ जाएगा। थर्ड चीज, जो भी पैसा एफडी में जा रहा है इस समय पे क्योंकि इंटरेस्ट रेट ज्यादा है, वो सारा का सारा पैसा आके इंडियन stock market में लगेगा, तो वहां पे लिक्विडिटी भी बढ़ेगी। फोर्थ चीज, जितने भी लोन इस समय पे हाई इंटरेस्ट रेट एनवायरनमेंट में बैंकों ने दिए हैं अपने कंज्यूमर को, वो भी उनको महंगे प्राइस पे ही वापस करना पड़ेगा, चाहे इंटरेस्ट रेट कट ही क्यों ना हो जाए, because बहुत ही कम बैंक ऐसे होते हैं जो कि साथ के साथ अपना जो इंटरेस्ट रेट है वो कट करते हैं अपने कस्टमर्स के लिए भी। उसी के साथ साथ जितनी भी हमारी कार्ड वाली कंपनियां होती हैं, एनबीएफसी कंपनियां होती हैं, वो फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट के ऊपर मेनली काम करती नहीं है। तो जिस भी लोगों को इस समय पे लोन दे रहे हैं, चाहे वो पर्सनल लोन हो या कार लोन हो, जो कि हाई इंटरेस्ट रेट के अंदर दे रहे हैं, वहां पे भी उन्हें बेनिफिट देखने को मिलेगा। क्यों? अगर आप बैंकिंग को अच्छे से समझते हो तो आपको एक समझ, एक चीज समझ आ जाएगी कि जो पैसा आप बैंक को देते हो एफडी करके कि 7% या 6% की एफडी पे आप पैसा जमा करवा रहे हो बैंक को, बैंक वही पैसा उठा करके किसी और को लेंड कर देता है 9 से 10% के रेट पे। अब ये मान लो कि आने वाले टाइम पे इंटरेस्ट रेट कट हुए और आपने बैंक को दिया, बैंक ने बोला मैं 6% की नहीं, मैं आपको 4% के रेट दूंगा एफडी के। आपको तो एफडी करानी ही है क्योंकि जो सेविंग अकाउंट है वहां पे 2% मिल रहा है, तो आप 4% पे एफडी करा दोगे। लेकिन जो बैंक ने 10% पे लोन दिया हुआ है एंड कस्टमर को, वो तो उसको 10% पे ही रिटर्न देगा, राइट। तो मोटे-मोटे तौर पे सीधे-सीधे 3 से 4% का ओपीएम का बेनिफिट देखने को मिलता है बैंकिंग के अंदर, और यही एक मेजर ट्रिगर है जिसके बाद जो बैंकिंग है वो काफी तेजी से रिकवर करेगी। इसी के साथ साथ अगर आप इस समय पे कहीं पे भी देखोगे मार्केट के अंदर, तो सिर्फ और सिर्फ 2 या 3 ऐसे सेक्टर्स हैं जो कि अंडर परफॉर्म कर रहे हैं। उसी के साथ साथ वहां पे रेवेन्यूज भी काफी ज्यादा हैं। अगर आप कंज्यूमर ड्यूरेबल को देखोगे तो वहां पर भी जो ग्रोथ आएगी वो इंटरेस्ट रेट कट के बाद ही आएगी। क्यों? जैसे ही इंटरेस्ट रेट कट होगा, लोगों को चाहे जरूरत हो या नहीं हो, सस्ते प्राइस पे किसी को फ्रिज या मोबाइल मिलता है तो आपको पता है हम कंजम्पशन बेस्ड इकोनॉमी धीरे-धीरे बन रहे हैं, तो हम जाकर के धीरे-धीरे खरीद लेंगे। तो इससे किस-किस सेक्टर को बेनिफिट मिलेगा?
कंज्यूमर को बेनिफिट मिलेगा। क्यों? क्योंकि वहां पे सेलिंग ज्यादा होनी शुरू हो जाएगी। उसी के साथ साथ बैंकिंग को बेनिफिट मिलेगा। क्यों? वहां पे और भी ज्यादा ईएमआई शुरू हो जाएंगी। उसी के साथ साथ कार्ड, एनबीएफसी कंपनी को बेनिफिट देखने को मिलेगा, वहां पे भी ग्रोथ आनी शुरू हो जाएगी। तो ये एक ऐसे सेक्टर है जो कि कोरिलेशन के साथ आते हैं। तो अगर कोई भी शॉर्ट टर्म के लिए यहाँ पे आना चाहता है, मतलब एक से डेढ़ साल की इन्वेस्टिंग के लिए, तो अप टू 60% के गेन तो आपको चार्ट के ऊपर ही देखते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि निफ्टी ने ही 80% के रिटर्न बना दिए हैं। तो भाई इस लेवल से ऊपर तक ये 30% और जब निफ्टी को ब्रेकआउट देगा तो नेक्स्ट 30% एटलीस्ट यहाँ पे बनते हुए दिखेंगे नेक्स्ट एक से डेढ़ साल और मैक्सिमम दो साल के अंदर। तो अगर किसी को भी इन्वेस्ट करना है तो यहाँ पे डेफिनेटली उसकी नजर होनी चाहिए। अगर आप महंगे चीज को खरीदते हो तो आपको और महंगे प्राइस पे ही उसको बेचना पड़ेगा, तभी आप पैसा बनाओगे। लेकिन अगर आप एक अच्छी चीज सस्ते प्राइस पे खरीदते हो तो जब आप उसके रीजनेबल प्राइस पे भी बेचोगे तो भी वहां पे 30 से 40% का गेन देखने को मिल जाएगा आपको। और ये तो सबको पता है कि भाई एक अच्छी चीज सस्ते प्राइस पे मिले तो वापस से नॉर्मल प्राइस तक जाना ज्यादा आसान है, ना कि एक महंगी चीज और महंगे प्राइस पे बेचना। I hope ये तो सबको ही क्लियर होगा। डेफिनेटली इस वीडियो के अंदर कोई भी बाइंग और सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं है मेरी साइड से। ये मेरा एनालिसिस क्या था जो मैंने आपके साथ शेयर किया है। अगर आपको इसको खरीदना है या आप इन्वेस्ट करना चाहते हो तो डेफिनेटली आगे की एनालिसिस करके ही तभी इसमें इन्वेस्ट करना, क्योंकि जो मार्केट है वो काफी ज्यादा वॉलेटाइल होती है, प्रिडिक्टेबल तो बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन एनालिसिस के अकॉर्डिंग ये दिखता है। आप अपनी फर्दर एनालिसिस करके इसके अंदर इन्वेस्ट कर सकते हो। वीडियो पसंद आई है, वीडियो का आइडिया पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। Thank you so much for watching this video. Tata, bye, signing off.